हेलो एवरीवन, तो सभी लोगों का फिर से स्वागत है। और हम लोग अब Convex lens के जो छह केसेस हैं उस पर डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए सीधे चलते हैं विदाउट एनी टाइम वेस्टिंग। ये सारी बातें हम लोग कर चुके थे, हम लोगों ने तीन रूल यहाँ पे पढ़ चुके थे और जो तीन रूल क्या होते हैं, किस तरीके से रे जाएगा तो रिफ्रैक्ट होने के बाद किस तरीके से वो बिहेव करेगा, ये सारी बातें हम लोग कर चुके हैं, ठीक है ना। तो ये जब कर चुके हैं तो चलिए फिर अब यहां से हम लोग शुरू करते हैं अपना मेन काम कि आखिर ये Convex lens में किस तरीके से इमेज का फॉर्मेशन होगा। तो देखिए, जैसे कॉनकेव मिरर में, किसमें, कॉनकेव मिरर में छह केसेस बनते थे ना। एक बार ऑब्जेक्ट को इंफिनिटी पे रखते थे, फिर हम लोग सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे रखते थे, फिर सेंटर ऑफ कर्वेचर पे, फिर फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर पे, फिर फोकस पे और फिर फोकस और पोल पे। ये हम लोग कॉनकेव मिरर में काम करते थे, याद आया सभी को। तो इसका जो शुरू के पांच इमेज हैं वो रियल और इन्वर्टेड बनता था और मिरर के सामने ही बनता था, क्योंकि रेज जो थी वो पीछे की तरफ नहीं जा पाती थी। लेकिन ये छठे केस में क्या है कि इन पांचों केसेस में क्या होता था कि रेज जो है इनका मिलाप मिरर के सामने ही हो जाता था, तो ये यहां पे बन जाती थी, रियल बनती थी और इन्वर्टेड बनती थी। लेकिन ये छठे केस में क्या होता था कि सामने की तरफ रेज का मिलाप नहीं हो पाता था, तो हम लोग हाइपोथेटिकली, इमेजिनरी यानी कि वर्चुअली रेज को पीछे लेकर जाते थे, तो हमारा इमेज पीछे की तरफ बन जाता था, सीधा बनता था और वर्चुअल बनता था। क्लियर? सेम टू सेम जो कॉनकेव मिरर में काम होता था वो काम यहां पे Convex lens में होगा, ठीक है ना। ये रहा आपका Convex lens, यह रहा आपका ऑप्टिकल सेंटर, ये रहा फोकस F1, ये रहा सेंटर ऑफ कर्वेचर C1, ये रहा आपका F2, ये रहा आपका C2। यानी कि एक बार हम लोग ऑब्जेक्ट को इंफिनिटी पे रखेंगे, उसके बाद हम लोग सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे रखेंगे, फिर हम लोग सेंटर पे रखेंगे, फिर सेंटर और फोकस पर रखेंगे, फिर फोकस पे रखेंगे और फिर फोकस और ऑप्टिकल सेंटर पर रखेंगे। यानी पहला केस, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा। तो चूंकि अब ये शुरू के पांच केसेस में क्या होगा कि लाइट रेज, अब तो ये ट्रांसपेरेंट है, तो लाइट रेज जो है सो रिफ्रैक्ट होके दूसरी तरफ आएगी, मतलब कि लेफ्ट हैंड साइड से light rays right hand side में आएगी। मिरर में नहीं होता था, मिरर में लाइट रेज रिफ्लेक्ट होके उधर नहीं जाती थी, बल्कि मिरर के सामने ही सारी रेज आपस में मिल जाती थी। लेकिन यहां पे पांच केसेस में क्या होगा कि लेंस के राइट हैंड साइड में रेज आएगी, तो यानी कि शुरू के पांच जो इमेज हैं वो राइट हैंड साइड बनेगा और सारी रेज वास्तव में वहां पे मिलेगी, यानी कि रियल बनेगा और इन्वर्टेड बनेगा। लेकिन जो ये छठा वाला केस है ना, इस केस में क्या होगा कि रेज तो इधर आएगी, रेज तो पक्का आएगी क्योंकि ये ट्रांसपेरेंट है, ट्रांसपेरेंट मीडियम है तो रेज, रेज इसको क्रॉस करके तो आएगी ही, लेकिन आएगी तो वो इस तरीके से आएगी कि वो सारी रेज एक जगह पे मिल ही नहीं पाएगी। अभी मैं बना के सबको दिखाऊंगा, तो वो रेज सारी एक जगह पे मिल ही नहीं पाएगी। इस कारण से हम लोग क्या करेंगे कि उस रेज को पीछे लेकर जाएंगे और इमेज का फॉर्मेशन हम लोग लेफ्ट हैंड साइड में ही कर लेंगे, यानी कि वर्चुअल बनेगा और सीधा बनेगा। तो आप देख रहे हो कितनी सिमिलरिटी है। तो इसीलिए अगर ये छह केसेस आपको ध्यान में है तो ये छह केसेस समझने में दिक्कत नहीं होगी। तो सबसे पहले मिरर वाला छह केसेस अच्छे से दिमाग में बैठा लीजिए और तब इस वीडियो को आगे देखिए। चलिए, ये है आपके वो छह केसेस, ठीक है। नेचर, पोजीशन और relative size of image formed by a convex lens, various position of the object. तो ऑब्जेक्ट को हम लोग पहले रखते हैं इंफिनिटी पे, तो जब हम लोग इंफिनिटी पे रखेंगे तो मैंने बोला दूसरे साइड में, यानी कि F2 में, यानी कि राइट हैंड साइड में F2 पे इमेज बन जाएगा और बहुत ही छोटा बनेगा, पॉइंट साइज बनेगा, रियल और इन्वर्टेड बनेगा। जब हम लोग लेफ्ट हैंड साइड में ऑब्जेक्ट को फोकस सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे रखेंगे, टू एफ वन का मतलब क्या है, C one, two F one यानी कि सी वन, यानी कि सी वन के पीछे रखेंगे तो सी वन के जब पीछे रखेंगे तो हमारा इमेज कहां बनेगा, राइट हैंड साइड में F2 और टू एफ टू के बीच में, और छोटा बनेगा, रियल और इन्वर्टेड बनेगा। फिर जब हम लोग फोकस पे रखेंगे तो दूसरी साइड फोकस पे बनेगा, सेम साइज का बनेगा, रियल इन्वर्टेड बनेगा। फिर जब फोकस से आगे लेकर जाएंगे और एक मिनट नहीं, centre of curvature, two F one का मतलब है सेंटर ऑफ कर्वेचर। फिर जब सेंटर ऑफ कर्वेचर से आगे लेकर जाएंगे और फोकस के बीच में रखेंगे तो हमें इमेज कहां बनेगा, टू एफ टू के बियॉन्ड बनेगा, पीछे बनेगा। ये सारे केसेस अब हम लोग कर करके देखते हैं। सबसे पहले तो ये जो चार्ट है ना, इस चार्ट को पहले दिमाग में बैठा लो, या एनसीईआरटी में ये चार्ट दिया गया है वहां पहले ये खोल लो, ये चार्ट को पहले वहां पे खोल लो, फिर मैं जब आगे डायग्राम बनाऊंगा तो ध्यान से देखना। ओके, चलो पहला वाला देखते हैं। अब ध्यान से देखते जाओ, बहुत ध्यान से देखना। सबसे पहला वाला क्या था, पहले तो हम लोग मिरर बना, लेंस बना लेते हैं। ओके, सबसे पहला वाला क्या था कि हम लोग ऑब्जेक्ट को इंफिनिटी पे रख रहे हैं, यानी ऑब्जेक्ट कहीं कहां है, इंफिनिटी पे है। तो आप सभी लोगों को यह बात मालूम है कि अगर आपने ऑब्जेक्ट को इंफिनिटी पे रख दिया, यानी कि वहां से रेज हमेशा पैरेलल ही आएगी। रेज हमेशा कैसी आएगी, पैरेलल ही आएगी।
क्योंकि ये बात हम लोग बहुत पहले से जानते हैं कि अगर इन्फिनिटी पे बहुत दूर पे कोई ऑब्जेक्ट रखा है तो वहां से सारी रेज को हम लोग पैरेलल ही कंसीडर करेंगे, ठीक है। तो दो ही रेज काफी है, रहने देते हैं इतना ही, या एक रेज और ले लो नीचे से, सारी रेज पैरेलल आएगी। और कभी भी अगर रेज पैरेलल आती है तो लेंस की क्या खासियत होती है, क्या करता है वो, सारी रेज को फोकस पे लाके कन्वर्ज कर देता है, यानी कि हमारा इमेज जो बनेगा वो कहां बनेगा, इसी फोकस पे बनेगा। हमारा इमेज कहां बनेगा, इसी फोकस पे बनेगा, छोटे साइज का बनेगा, उल्टा बनेगा क्योंकि रियल बनेगा, क्योंकि लेफ्ट, अ, राइट हैंड साइड की तरफ बन रहा है, रियली में सारी लाइट की रेज आकर यहाँ पे मिल रही है तो रियल बनेगा, और जब भी रियल बनता है तो इन्वर्टेड बनता है, यानी कि उल्टा बनेगा, छोटे साइज का बनेगा। इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ये एनसीईआरटी के द्वारा बनाया भी गया है, आप लोग देख भी सकते हैं कि सारी रेज ये पैरेलल आई, ये सारी रेज पैरेलल आई और रिफ्रैक्ट होके यहाँ F2 पे आके मिल गई, तो यानी कि इमेज यहाँ पे बन गया। ओके, अब दूसरा केस पहले मैं बनाता हूं, फिर डायग्राम में दिखाऊंगा। दूसरा केस देखिए, ये आपका ऑप्टिकल सेंटर, ये हो गया आपका F1 और ये 2F1 यानी कि C1, ये F2 यानी कि ये हो गया C2 या 2F2, ठीक है ना। देखिए अब रेज, अब हम लोग ऑब्जेक्ट को ऐसा करते हैं कि अब ऑब्जेक्ट को कहां रखेंगे, हम लोग सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे रखेंगे, यानी कि अब हमारा ऑब्जेक्ट यहां पे है, ऊपर वाला पार्ट ए, नीचे वाला पार्ट बी, ठीक है, ये हमारा ऑब्जेक्ट है। तो बी पार्ट तो अगर प्रिंसिपल एक्सिस पे है तो इमेज में भी प्रिंसिपल एक्सिस पे बनेगा। हम लोग ए पार्ट के बारे में बात करते हैं और ए से दो रेज लेकर जाते हैं। तो ऐसा करते हैं, एक रेज हम लोग पैरेलली लेकर जाते हैं, तो जब भी पैरेलली रेज लेकर जाएंगे तो ये जाहिर सी बात है कि ये फोकस से निकल जाएगा। और दूसरा रेज हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग ऑप्टिकल सेंटर से लेकर जाते हैं, ये ऑप्टिकल सेंटर, क्योंकि ऑप्टिकल सेंटर से रेज लेकर जाएंगे तो वो रेज कहीं भी डेविएट नहीं होगी। तो यानी कि आपने देखा ये इमेज का फॉर्मेशन कहाँ हो गया, यहाँ पे हो गया इमेज का फॉर्मेशन, क्योंकि रेज ए डैश यहाँ पे बनेगा और बी डैश यहाँ पे। ये रहा आपका इमेज, छोटे साइज का बना और उल्टा बना, रियल बना, क्योंकि रेज वास्तव में यहाँ आके मिल रही है, तो यानी कि रियल बना, इन्वर्टेड बना, उल्टा बना, क्योंकि ए नीचे आ गया, बी ऊपर है। क्लियर? जैसे मिरर में होता था सेम वैसे ही हो रहा है, यहां पे कुछ भी नया नहीं है। बस नया क्या है कि अब दूसरी साइड इमेज सारी बन रही है, बस यही नया है। तीसरा केस देखिए, अच्छा, दूसरे केस का जरा ये यहाँ पे फिगर में देख लीजिए, एनसीईआरटी ने जो बनाया है ये देख लीजिए, ये ऑब्जेक्ट ए बी यहाँ पे रखा है, ये ऑब्जेक्ट है, यहाँ से एक रेज ये गई, दूसरी रेज ये ऑप्टिकल सेंटर से आई और इस तरीके से आई कि यहाँ पे रेज आकर मिल गई, यानी कि ए डैश यहाँ पे बन गया, ये आपका इमेज बन गया और बी डैश आपका ये रहा, ये आपका बी डैश रहा। क्लियर? चलिए तीसरा देखते हैं। थर्ड वाले में क्या है कि हम लोग अब मिरर के सेंटर ऑफ कर्वेचर पर ऑब्जेक्ट को रखेंगे, लेंस के। बार बार मैं मिरर बोल रहा हूं क्योंकि कई दिनों से क्या है ना, मिरर मिरर ही दिमाग में चल रहा है, दो तीन क्लासों को सिर्फ मिरर मिरर ही पढ़ाया जा रहा है ना, इसीलिए ऐसा हो रहा है। ठीक है, अब हम लोग ऑब्जेक्ट को कहां रखते हैं, यहां पे रखते हैं। ये रहा आपका ऑब्जेक्ट, ए ऊपर बी नीचे। यहां से भी दो रेज लेकर जाओ, कैसे लेकर जाओगे, एक रेज पैरेलल लेकर चले जाओ, तो यानी कि ये सेंटर ऑफ कर्वेचर फोकस से पास हो जाएगा। ये कहां से पास हो जाएगा, फोकस से। पैरेलल कोई भी रेज जाती है तो फोकस से पास हो जाती है। और दूसरा रेज क्या करो, ऑप्टिकल सेंटर से लेकर चले जाओ। तो ये जब आप अच्छे से बनाओगे ना तो आप ध्यान से देखोगे कि ये बिल्कुल इधर वाले सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही आके कट करेगी, ये वाली थोड़ी सी और नीचे आ जाएगी और यहां पे आके कट करेगी, यानी कि हमारा इमेज जो बनेगा वो ए डैश यहां बनेगा और बी डैश यहां बनेगा। यानी कि ऑब्जेक्ट को जब यहां पे सी वन पे रखोगे तो इमेज सी टू पे बनेगा। ऑब्जेक्ट को जब सी वन पे रखोगे तो इमेज कहां बनेगा, सी टू पे बनेगा, सेम साइज का बनेगा, उल्टा और रियल बनेगा। ओके, जैसे यहां पे देख लो एनसीईआरटी के द्वारा ये बनाया गया, ये आपका ऑब्जेक्ट है ए बी, एक रेज इन्होंने पैरेलल लेकर गए और एक रे ऑप्टिकल सेंटर से लेकर गए, तो यहां से ये रेज फोकस से पास हो जाएगी और ये ऑप्टिकल सेंटर से विदाउट एनी डेविएशन आ जाएगी, यानी ए डैश आपका नीचे बन गया और बी डैश आपका ऊपर बन गया। ये रहा आपका इमेज, सेम साइज का बनाना, लग भी रहा है बिल्कुल सेम साइज का है। चौथा केस करते हैं। चौथा केस क्या है, अब आप लोग देख रहे हो कितना आसान है पढ़ाना अगर आप लोगों को वो मिरर का कंसेप्ट आता है तो अच्छे से समझ में आ रहा होगा उन सारे बच्चों को जो लोग मिरर पे कमांड कर चुके हैं। इसीलिए मैं उस समय चिल्ला चिल्ला के बोल रहा था कि भैया मिरर पे अच्छा कमांड कर लो तो भला हो जाएगा।
चलिए अब हम लोग ऑब्जेक्ट को सेंटर से थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं और यहां पे रख लेते हैं। ठीक है, जब हम लोग ने यहां पे रख लिया तो अब यहां से दो रेज लेकर जाओ, चलो एक रेज फिर से पैरेलल लेकर जाते हैं तो ये फोकस से निकल जाएगा, और एक रेज हम लोग ऑप्टिकल सेंटर से लेकर जाते हैं तो ये इधर की तरफ चला जाएगा। यानी कि इमेज का जो फॉर्मेशन होगा वो दूसरी तरफ सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे बनेगा। ए डैश यहां बनेगा, बी डैश यहां बनेगा। यानी कि जब ऑब्जेक्ट हमारा C1 और F1 के बीच में होगा तो दूसरी साइड में सेंटर ऑफ कर्वेचर C2 के पीछे बनेगा, रियल और इन्वर्टेड ही बनेगा लेकिन बड़े साइज का बनेगा। ठीक है, मैग्नीफाइड बनेगा यानी लार्जर बनेगा। आपके सामने है, देख रहे हैं आप लोग। इसको यहां पे भी देख लीजिए, ये चौथा वाला जो डायग्राम है कि ये आपका ऑब्जेक्ट है ए और ये नीचे बी, तो ये आपका ऑब्जेक्ट है। एक रेज हम पैरेलल लेकर गए, एक रे ऑप्टिकल सेंटर से पास कराई, तो आप लोग देख रहे हो यहां आकर ए डैश मिला, यानी कि दूसरे वाले सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे बना, ग्रेटर भी बन रहा है, देखिए इतना बड़ा इमेज बन रहा है ये, जबकि ऑब्जेक्ट हमारा इतना ही बड़ा है, यानी मैग्नीफाइड बना। पांचवा केस देखिए, पांचवा केस क्या है कि अब हम लोग ऑब्जेक्ट को फोकस पे रखेंगे, लेफ्ट हैंड साइड में ऑब्जेक्ट को फोकस पे रखेंगे। ये रहा आपका फोकस F1, ये रहा है आपका C1, ये रहा है आपका F2, ये रहा आपका C2। तो अब हम लोग ऑब्जेक्ट पे को कहां रख रहे हैं, F1 पे रख रहे हैं। ये ऊपर वाला A, नीचे वाला B। रेज गिराइए, कैसे रेज गिराओगे, फिर से वहीं पैरेलल एक लेकर जाओ, एक ऑप्टिकल सेंटर से लेकर चले जाओ। तो ये जो पैरेलल लेकर जाएंगे ये यहां से कैसे रिफ्लेक्ट होगी, फोकस से पास होगी। अब आप जब इसको अच्छे से बनाओगे तो देखोगे ये दोनों रेज पैरेलल हो गई, माने ये दोनों रे आपस में कहीं मिलेगी ही नहीं, हमें ऐसा लगेगा कि इन्फिनिटी पे जाके कहीं आपस में मिलेगी। तो इसीलिए अगर ऑब्जेक्ट को हमने एक साइड लेफ्ट हैंड साइड पे अगर हमने फोकस पे रखा तो इमेज दूसरी साइड इन्फिनिटी पे जाके बनती है, रियल ही बनती है और उल्टा ही बनती है, क्योंकि ए की रे आ रही है तो ए की रे नीचे ही तो जा रही है, तो ए वाला पार्ट तो हमेशा नीचे ही बनेगा, तो यानी कि और बहुत बड़ा बनेगा, इनलार्ज बनेगा। बात समझ में आई ना, ये जहां भी रे जाकर मिल जाएगी।
ये जस्ट मिरर का उल्टा है और ये देखा जाए तो ये पहले वाले केस का उल्टा है। अगर Convex lens में देखा जाए तो पहले वाले केस का उल्टा है। जब ऑब्जेक्ट हमारा इन्फिनिटी पे था तो फोकस पे बन रहा था, अब ऑब्जेक्ट हमारा फोकस पे है तो इमेज इन्फिनिटी पे बन रहा है। ये देख लीजिए, ये डायग्राम भी बनाया गया है यहाँ पे, ये वाला डायग्राम। ओके, आगे चलते हैं, छठे केस की बात करते हैं। छठा केस बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मैं कोशिश कर रहा हूं अच्छे से बनाने की। देखिए ये रहा आपका F1, ये रहा आपका C1, ये रहा आपका F2, ये रहा आपका C2। कहां ऑब्जेक्ट को रखे भैया? F1 और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में, ए पार्ट ऊपर बी पार्ट नीचे। यहां से दो रेज चलो लेकर चलते हैं, एक रेज फिर वहीं करेंगे हम लोग, पैरेलल लेकर जाएंगे और दूसरा रेज ऑप्टिकल सेंटर से लेकर जाएंगे। तो जो पैरेलल लेकर जाओगे वो रेज कैसे रिफ्लेक्ट हो जाएगी? ये फोकस से पास कर जाएगी और ऑप्टिकल सेंटर वाला सीधे निकल जाएगा। तो ये तो कहीं मिल ही नहीं रहा है। और आप लोग ध्यान से देख रहे हो तो इन दोनों में दूरियां बढ़ती नजर आ रही है। इन दोनों में दूरियां क्या है? बढ़ती हुई नजर आ रही है, पहले कम दूरी पर, यानी कि ये दोनों कहीं मिलेंगे ही नहीं, गारंटी ही नहीं है कि ये दोनों कहीं मिल पाए। ये दोनों कहीं नहीं मिल पाएंगे क्योंकि ये दोनों रेज बिल्कुल आ, ये दूसरी डायरेक्शन में तो ये दूसरी डायरेक्शन में जा रही है, तो ये रेज आपस में कहीं मिलेगी ही नहीं। तो यानी कि हमारे पास अब एक ही रास्ता है और वो रास्ता है कि हम लोग वर्चुअली इमेज को फाइंड करें कि इमेजिनरी कहीं मिल पाएगी क्या, तो हम लोग इसको पीछे लेकर जाएंगे। हम लोग क्या करेंगे, इसको पीछे लेकर जाएंगे तो हम लोग देखेंगे कि पीछे लेकर जाने पर ये कहीं ना कहीं मिल रही है। तो पीछे लेकर जाने पर जहां पे ये मिलेगी इमेज का निर्माण वहीं होगा। ये ऊपर वाला ए डैश और नीचे वाला बी डैश, और चूंकि ये मिरर के सामने बना, सॉरी लेंस के सामने बना, जहां पे रेज वास्तव में नहीं आई थी, हमने हाइपोथेटिकली, हमने इमेजिनरी किया कि पीछे रेज लेकर जाएंगे तो बनेगा, यानी कि ये किस तरीके का इमेज बनेगा, वर्चुअल एंड इरेक्ट, सीधा बन रहा है, आपको दिख भी रहा है, वर्चुअल एंड इरेक्ट। तो वहीं छठे वाले केस में क्या होता है कि वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बनता है और लेंस के सेम साइड ही बनता है, जिधर ऑब्जेक्ट होता है उधर ही बनता है। जबकि कॉनकेव मिरर में क्या होता था, पीछे बनता था, मिरर के पीछे बनता था। क्लियर? ये छठा केस यहां आप लोग डायग्राम में भी देख सकते हैं कि ये ऑब्जेक्ट रखा हुआ था तो इधर की तरफ मिलने का तो चांस ही नहीं है, ये दूसरी डायरेक्शन में तो ये दूसरी डायरेक्शन में भाग रहे हैं, तो यानी कि यहां पे आपका ए डैश और बी डैश बनेगा, ये आपका इमेज यहां पे बनेगा।
क्लियर है ना? तो ये छह केसेस थे, मुझे लगता है कि ये छह केसेस अब आप लोगों को समझ में आ गए होंगे। अब हम लोग इस पे दो दो तीन बातें और हैं वो कर लेते हैं, दो तीन सवाल कर लेते हैं थोड़ा सा टॉपिक को अच्छे से समझने के लिए कि Convex lenses का यूजेज क्या क्या किया जाता है। तो अभी मैं हम लोग आगे ये वाली बात पढ़ने वाले हैं कि इसको चश्मे में किया जाता है जिनको हाइपरमेट्रोपिया हुआ होता है, लॉन्ग साइडनेस में जिनको दिक्कत होती है, वो Convex lens का यूज करते हैं, ठीक है ना। और जिनको शॉर्ट वाला होता है वो कॉन्केव लेंस का यूज करते हैं। वो कैसे होगा अभी आगे आएगा, फिलहाल इसका यूज एक लिख लीजिए कि देखिए जिनकी आंखें खराब होती है ना, उन दो तरीके से आंखें खराब होती है, या तो उनको दूरी अच्छे से नहीं दिखती या उनको नजदीक की चीजें अच्छे से नहीं दिखती। तो दूरी को अच्छे से देखने के लिए कौन से लेंस का यूज करेंगे और नजदीक को देखने के लिए कौन से लेंस का यूज करेंगे, ये हम लोग अब आगे पढ़ने वाले हैं। Used in making a simple camera, अगर हमें कैमरा बनाना हो सिंपल तो हम लोग इसी लेंस का यूज करते हैं। माइक्रोस्कोप, टेलीस्कोप्स या फिल्म प्रोजेक्टर्स, जो स्लाइड प्रोजेक्टर्स होते हैं उनको बनाना हो तो हम लोग इसी लेंस का यूज करते हैं। या मैग्नीफाइंग ग्लास बनाना हो, क्योंकि आप देख रहे हो मैग्नीफाई कर दे रहा है ये, आ, किसी चीज को बड़ा भी बना रहा है कभी कभी, अरे बड़ा इमेज बना रहा है ना, तो बड़ा इमेज बना रहा है यानी कि हमें अगर कभी मैग्नीफाई करना हो, किसी चीज को बड़ा करके देखना हो तो हमारे लिए Convex lens काफी अच्छा होगा, वो बड़ा करके दिखाएगा। जैसे कि नहीं होता कभी छोटे छोटे अक्षर लिखे होते हैं तो हम लोग उसके सामने ऐसे लेकर जाते हैं और उसको बड़ा करके देखते हैं, तो वो कौन सा लेंस है, Convex lens ही तो है, मैग्नीफाई कर देता है, वो बड़ा कर देगा। और कौन सा केस, ये वाला केस, छठा वाला केस, छठा वाले केस में ये काम होगा कि जब हम लोग आ, उसके नजदीक लेकर जाएंगे, यानी कि हम लोग उस लेटर को फोकस और फोकस से कम दूरी पर लेकर जाएंगे तो क्या होगा, वो जो लेटर है वो हमें बड़ा बड़ा सामने की तरफ दिखाई देने लगेगा बड़े साइज में। क्लियर है ना? चलिए एक क्वेश्चन करते हैं। Where should an object be placed in front of a convex lens to get a real image of the same size of object? Object के सेम साइज का होना चाहिए और रियल इमेज चाहिए, तो Convex lens में ऑब्जेक्ट को कहां रखोगे, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखोगे, यानी कि at twice the focal length. कहां रखोगे, फोकल लेंथ के दो गुने जगह पर रखोगे, फोकल लेंथ के दो गुना मतलब कि सेंटर ऑफ कर्वेचर। चलते हैं आगे, इसमें चार पार्ट हैं सवाल के, चारों पार्ट करते हैं ध्यान से देखिए। क्वेश्चन नंबर टू है कि an object is placed at the following distances from a convex lens. ये आपका Convex lens है और इसका फोकल लेंथ 10 सेंटीमीटर है। ये जो एफ है ये 10 सेंटीमीटर है, यहां से यहां तक की दूरी 10 है, यानी कि ये जो सी है यहां से यहां तक की दूरी 20 हो जाएगी। तो कह रहा है कि हमें ऑब्जेक्ट को कहां रखें, एन ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड, कहां पर हम ऑब्जेक्ट को प्लेस करें कि फोकल लेंथ 10 है और ये चार चीजें दी गई हैं और हमें एक डिमिनिश्ड रियल इमेज मिल जाए। कहाँ रखें हम ऑब्जेक्ट को कि हमें छोटा सा रियल इमेज मिल जाए। तो छोटा सा रियल इमेज कब बनता है? छोटा सा रियल इमेज तब बनता है जब हम लोग ऑब्जेक्ट को एफ के पीछे रखते थे। अरे भैया, अब दूसरे वाले केस में, दूसरे वाले केस में हम लोग यहाँ पे जब ऑब्जेक्ट को रखते थे तो इमेज जो है एफ और सी के बीच में बनता था और छोटा बनता था ना, तो यानी कि हम लोग ऑब्जेक्ट को कहाँ रखें? सी के पीछे रखें, यानी कि सी तक दूरी 20 है, यानी कि हम लोग डी वाले ऑप्शन को यहाँ रखेंगे, यानी कि 25 सेंटीमीटर की दूरी पर रखेंगे, ठीक है ना। बियॉन्ड टू एफ कह सकते हैं या बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर कह सकते हैं। सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे रखो, यानी कि 25 सेंटीमीटर की दूरी पर रखो, क्योंकि 20 सेंटीमीटर की दूरी तक तो सेंटर ऑफ कर्वेचर है। कह रहे हैं कि एक मैग्नीफाइड रियल इमेज हमें चाहिए, बड़े साइज का हमें रियल इमेज चाहिए। तो बड़े साइज का रियल इमेज कब बनता है? कब बनता है बड़े साइज का रियल इमेज? जब हम लोग सेंटर से आगे चलते हैं, यानी कि जब सेंटर और फोकस के बीच में रहते हैं तो सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे बड़े साइज का रियल इमेज बनता था ना, याद आया? तो यानी कि centre of, centre of curvature और फोकस के बीच में रहना होगा, यानी कि 10 और 20 के बीच में रहना होगा। तो 10 और 20 के बीच में यह 15 है, यानी कि यहाँ पे बी वाला आ जाएगा 15 सेंटीमीटर। कह रहे हैं कि हमें मैग्नीफाइड वर्चुअल इमेज चाहिए, मैग्नीफाइड तो चाहिए मतलब ग्रेटर तो चाहिए, लेकिन वर्चुअल चाहिए। तो वो कब होता है? जब हम लोग फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में होते हैं, तभी तो हम लोगों को यहाँ पे बड़े साइज का इमेज मिलता है, सेम साइज, सेम साइड ही। तो यानी कि फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में हम होने चाहिए, यानी 0 से लेकर 10 के बीच में, यानी कि 8 यहाँ पे आएगा ए पार्ट। और an image of the same size of object, तो सेम साइज कब मिलेगा? जब हम लोग सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रहेंगे। तो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रहेंगे तो इधर भी सेंटर ऑफ कर्वेचर पर सेम साइज का इमेज बन जाएगा, यानी कि यहाँ पे आ गया सी पार्ट 20 सेंटीमीटर। क्लियर है ना? अगला सवाल देखिए, Which of the following lenses would you prefer to use while reading a small letters found in the dictionary? अगर डिक्शनरी में छोटे-छोटे लेटर लिखे हैं, ए बी सी इस तरीके के छोटे-छोटे लेटर लिखे हैं, तो इसको कैसे पढ़ोगे आप? कौन से लेंस से पढ़ना अच्छा है? तो अभी मैंने बताया कि Convex lens से पढ़ो अच्छा है, क्योंकि Convex lens क्या करता है, मैग्नीफाई कर देता है, बड़े साइज का इमेज बना के हमें देता है, तो इसीलिए इससे पढ़ना अच्छा है। अच्छा, अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको घुमाया है, Convex lens इसमें भी है, Convex lens इसमें है, कॉनकेव तो होगा नहीं, तो इसको तो काट दो। अब कह रहा है कि Convex lens फोकल लेंथ 50 सेंटीमीटर या Convex lens और फोकल लेंथ 5 सेंटीमीटर। तो देखिए, अगर फोकल लेंथ ग्रेटर है, अगर फोकल लेंथ ग्रेटर है तो हमें क्या करना होगा, फोकल लेंथ ग्रेटर है, यानी कि वो जो आ, हमारा लेंस होगा उसको हमें काफी बड़ा भी होगा और साथ ही साथ हमें उसको थोड़ी सी बहुत ज्यादा दूरी पर रखनी होगी, क्योंकि अगर हमें मैग्नीफाइड इमेज चाहिए तो हमें उसको कहाँ रखना होगा, ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में। तो वो छोटा जगह हो तो हम आराम से वहां लेकर जाएंगे और हमें बड़ा साइज का इमेज दिखाई दे देगा। तो यानी कि हमारा फोकल लेंथ छोटा होना चाहिए। बात समझ में आ रही है? तो इसका ऑप्शन जो होगा वो सी पार्ट होगा, फोकल लेंथ उसका छोटा होना चाहिए, तब हम उसको काफी अच्छे से देख पाएंगे। बात समझ में आई ना? तो convex lens और फोकल लेंथ 5 सेंटीमीटर। तो इस तरीके से बहुत सारे सवाल कराए जा सकते हैं कि बताओ हमें इमेज ऐसा चाहिए तो ऑब्जेक्ट को कहाँ रखें, हम ऑब्जेक्ट को यहाँ रखेंगे तो इमेज कैसा बनेगा, बड़ा बनेगा कि छोटा बनेगा। मतलब कि 20-25 सवाल आराम से बनाए जा सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत नहीं होगी। आप भी अपने तरीके से सवाल बना सकते हो, आप भी सवाल बना सकते हो कि बताओ ऑब्जेक्ट को कहाँ रखें कि हमें इमेज जो है वो सेम साइज का बनेगा, इमेज जो है वो छोटा बनेगा, इमेज जो है वो बड़ा बनेगा, वर्चुअल बनेगा, इरेक्ट बनेगा या फिर रियल बनेगा, या फिर कहाँ रखें कि इमेज यहाँ पे बन जाए, ऑब्जेक्ट यहाँ कहाँ पे, इस तरीके से हजारों सवाल यार बन सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप लोगों को मेन छह केसेस दिमाग में रखना है। अगर इस छह केसेस को आप लोग दिमाग में रखते हो, अच्छी इस पे पकड़ बना लेते हो, थोड़ा याद करना पड़ सकता है तो याद भी कर लो, प्रैक्टिस भी कर लो, अपने से रे डायग्राम बना बना के थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लो तो जल्दी याद हो जाएगा। तो उसके बाद आपसे क्वेश्चन कैसे भी पूछा जाए या इस तरीके से नंबर में भी पूछा जाए, जैसे कि ये मैंने नंबर में पूछा है, मैंने ये नहीं पूछा कि ऑब्जेक्ट को कहाँ रखोगे, सी पे रखोगे कि सी के पीछे रखोगे कि फोकस पे रखोगे, मैंने नंबर देकर पूछा है कि बताओ 15 पे रखो, 20 पे रखो, 25 पे रखो। तो ये चीजें भी इस तरीके से भी सवाल का निर्माण होता है। तो ये सारी चीजें आप आसानी से बता दोगे। काफी कुछ हो गया, तो अब हम लोग बाय बाय टट्टा करते हैं आपको, ओके। और आज के लिए बस इतना ही, और आज इतना ही करके हम लोग बाय बाय टट्टा करते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में कॉन्केव लेंस के साथ, और फिर उस पर हम लोग काम करेंगे, फिर उसके बाद लेंस फॉर्मूले पे काम करेंगे, और पावर ऑफ द लेंसेज छोटा सा टॉपिक होता है वो भी हो जाएगा, मैग्निफिकेशन भी छोटा सा होता है। यानी मुझे लगता है दो लेक्चर और आएंगे ज़्यादा से ज़्यादा, या हो सकता है तीन आ जाएं, सवाल की प्रैक्टिस अगर और करा दूँ तो, तो दो तीन लेक्चर और आएंगे, फिर आपका ये लाइट चैप्टर खत्म हो जाएगा। चलिए फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए मौज करते रहिए, पढ़ते रहिए। बाय, जय हिंद।